सबसे पहले जय CLC, सभी गार्जियंस जो देख रहे हैं उनको मेरा नमस्कार। मेरा नाम डॉक्टर आयुष पारिक है, मैं नौ साल से टीचिंग में हूँ और पाँच साल से CLC में हूँ। पर आज मैं टीचर के नाते नहीं बोलना चाहता, मैं एक स्टूडेंट के नाते बोलना चाहता हूँ कि CLC अलग क्यों है। आपने बहुत सारी बातें सुनी, सारी चीज़ें आप बहुत अच्छे से समझ भी पा रहे होंगे। देखिए, मैं 2009 में CLC पढ़ने आया था अलवर से, और जब मैं 2009 में यहाँ पे पढ़ने आया था तो मुझे बहुत अजीब सा लगा था कि ये क्या होता है, मतलब असेंबली हो रही है, क्या हो रहा है। पर बॉस, मैं आज आपको बताना चाहूंगा कि मेरी डिग्री ही उस असेंबली के पीछे हुई है।
क्या बात है।
मेरी लाइफ के पीछे वो असेंबली आज तक है। आज भी कभी इमोशनल होता हूं, लाइफ में ऐसे बहुत सारे मौके आते हैं कि ऐसा लगता है कि नहीं यार खत्म हो जाएगा सब कुछ, तो आपका वो फेमस डायलॉग है, जीरो से शुरू करते हैं और फिर जीरो से स्टार्ट करते हैं और बहुत अच्छे से आज के टाइम पे। मुझे आज भी याद है कि एक एक्सटर्नल एग्जाम में मेरे को फेल कर दिया गया था, तो मेरी सप्लीमेंट्री आई थी। medical में ऐसा होता ही है जनरली जब एक्सटर्नल आते हैं तो। तो उस टाइम पे हालत ऐसी हो गई थी कि भाई एकदम पूरी ईयर बैक लग सकती है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स थे। पर नहीं, वो जो असेंबली मैंने ली थी, वो जो आपने उस टाइम पे हमारे अंदर जो पंप भरा था, मैंने वापस जीरो से कहानी शुरू करी और आज उस वहां पर जब एग्जाम हुआ तो मेरे हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स आए।
क्या बात है।
तो एक बहुत बहुत ही शानदार बात कहना चाहूंगा, लोग CLC से चले जाते हैं एज ए स्टूडेंट भी, एज ए फैकल्टी, पर उनके दिल से CLC कभी नहीं जाती।
क्या बात,
CLC हमेशा जिंदा रहती है दिल के अंदर, चाहे डिग्री के बाद, चाहे मेरे को ले लो। अब एक और छोटा सा एग्जाम्पल, बहुत ज्यादा समय नहीं लूंगा, एक और बात कहना चाहूंगा। मेरे साथ ही हैं doctor Hitesh Verma, RNT medical college से उन्होंने यूजी करी और यहाँ से NEET की तैयारी की थी। तो उसको कुछ बच्चे परेशान करते थे जब वो आता था मैथ से खाना वाना खा करके, बहुत ज्यादा डिप्रेशन में आ गया, कुछ हो गया। अन्य किसी कोचिंग का बच्चा था, वो घर जाने के लिए तैयार हो गया था। वो मेरे पास आया, मैं एक साल सीनियर था, बोले क्या करूं? मैंने कहा तू शाम को जाता है असेंबली में हनुमान चालीसा? बिल्कुल जाता हूँ। बॉस बैठते हैं, बैठते हैं, तू जाके ये अपनी प्रॉब्लम बता दे, आपको शायद ध्यान नहीं होगा, वो आपके पास आया। अगले दिन वो बच्चे बच्चे सब गायब, वो रुका वहां पे, उसने तैयारी करी और आज मौलाना आजाद से पीजी कर रहा है। और तो ये सारी बातें हैं, तो नो डाउट अब मेरे सभी साथियों ने आपको बताया होगा।
क्या बात है,
और अब थोड़ी सी टीचिंग की भी बात कहना चाहता हूं। हम व्हाट्सएप के जोक नहीं सुनाते क्लासरूम में, नचवाते नहीं है।
क्या बात है, बहुत गहरी बात कह रहे हो साहब।
तो हमारा जो फोकस होता है ना, वो होता है कि 300 से 400 कैसे आए। देवराज की बात चल रही है, देवराज को इलेवेंथ क्लास में मैंने पढ़ाई जूलॉजी, तो ऑब्वियसली उसकी शुरुआत से बहुत अच्छा था, बहुत अच्छे मार्क्स आते थे। पर कभी ऐसा नहीं कि देवराज को भाई ठीक है तू ही है सब कुछ है। मेरा फोकस वहां पर यह था कि जो 300 वाला है उसके कैसे 400 में कन्वर्ट हो जाए। तो CLC की पूरी टीम काम करती है एक एवरेज स्टूडेंट को टॉपर बनाने के लिए। टॉपरों को तो टॉपर कोई भी बना सकता है, इसमें बड़ी बात क्या है, आप वो तो है ही, पहली है।
वो तो है ही है, वो तो टॉपर है ही, अपने भी हैं वो तो।
हम लोग एवरेज पे काम करते हैं। गूदड़ी के जो लाल वाला वर्ड सुना होगा ना, वो कहानियां हैं। यहां पर ऐसा मैंने होता देखा है। मैं तो कभी सेलेक्ट नहीं हो सकता था। मेरे तो मतलब आप मान के चलिए, मेरे टेंथ में 62% कुछ मार्क्स है, ट्वेल्थ में 72% है, और ना के बराबर मेरे अपने आप को बिल्कुल टैलेंटेड नहीं समझता। मेरे सिलेक्शन में वो ही मोटिवेशन और वो ही चीजें काम आती है। जब जब नंबर कम आते हैं, वापस से आपकी वो असेंबलियां, वो आपका मोटिवेशन पंप और वो क्लासेस में टीचर्स का साथ, उसी के कारण वापस जीरो से शुरू करते हैं। और ये आज आपके सामने मैं बैठा हूं तो इसी वजह से बैठा हूं।
Thank you doctor.